हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel CTET and TETs preparation में। और आज के इस वीडियो में मैं KVS के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को लेकर आई हूँ। और आज मैं बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र के प्रश्नों को हल करूँगी। इसमें 132 तक के प्रश्नों को मैं पिछले वीडियो में हल कर चुकी हूँ, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप चाहे तो उसको भी देख सकते हैं। ठीक है, 133 नंबर से आज मैं शुरू करूँगी। 133 नंबर क्वेश्चन है, व्यक्तिगत ध्यान शिक्षा डैश के लिए वांछनीय मानी जाती है। इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, धीरे धीरे सीखने वाले छात्रों। ठीक है, 134 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा वह मुख्य कारण है जिससे छात्र स्कूल से भागते हैं? इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, छात्रों की पढ़ाई में रुचि की कमी। 135 नंबर क्वेश्चन है, आपकी राय में स्कूल के छात्र संगठित करने का क्या प्रभाव होता है? इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, छात्रों में नेतृत्व क्षमता विकसित करना। 136 नंबर क्वेश्चन है, किसी क्रियाकलाप के माध्यम से छात्र आसानी से क्यों सीखते हैं? इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, क्रियाकलाप सृजनात्मक होते हैं। 137 नंबर क्वेश्चन है, 137 नंबर, छात्र डैश से ज़्यादा सीखते हैं। इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, तो हम सभी जानते हैं करके सीखने से छात्र ज़्यादा सीखते हैं। 138 नंबर क्वेश्चन है, छात्र आमतौर पर वैसे शिक्षक के प्रशंसक होते हैं जो, इसका आंसर है ऑप्शन डी, सभी छात्रों के साथ दोस्ताना व्यवहार करता है। एक सौ उनचालीस नंबर क्वेश्चन है, छात्रों में संवेदना का गुण विकसित करने के लिए शिक्षक को क्या करना चाहिए? इसका आंसर है ऑप्शन सी, संवेदना से जुड़ी शैक्षणिक गतिविधियों की स्कूल की व्यवस्था करे। 140 नंबर क्वेश्चन है, वयस्क शिक्षा डैश के नियंत्रण के अधीन होनी चाहिए। इसका आंसर है ऑप्शन डी, सरकार, शिक्षित व्यक्तियों और गैर सरकारी संगठनों, यानी ये सभी। 141 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे आप स्कूलों में बढ़ती अनुशासनहीनता का एक प्रमुख कारण मानते हैं? इसका आंसर है ऑप्शन सी, राजनीतिक हस्तक्षेप। 142 नंबर क्वेश्चन है, पढ़ाई को बढ़ावा देने में निम्नलिखित में से क्या सबसे महत्वपूर्ण है? इसका आंसर है ऑप्शन डी, पढ़ाई का प्रेरणादायक माहौल। नेक्स्ट क्वेश्चन है 143 नंबर, एक अच्छा शिक्षक वह होता है जो, इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, रोचक तरीके से पढ़ाता है ताकि बच्चों को पढ़ाई में मजा आए। 144 नंबर क्वेश्चन है, क्रियाकलाप तकनीक होती है। इसका आंसर है ऑप्शन सी, कक्षा केंद्रित। ठीक है, नेक्स्ट है 145 नंबर क्वेश्चन 140 और इससे ऊपर के स्तर पर आईक्यू रखने वाले व्यक्ति डैश के रूप में जाना जाता है। इसका आंसर है ऑप्शन ए, विलक्षण। 146 नंबर क्वेश्चन है, कुछ सीखने और सीखी गई बातों को प्रयोग में लाने की प्रक्रिया डैश रूप से जानी जाती है। इसका आंसर है ऑप्शन बी, आत्म आत्मसातकरण। एक सौ सैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, प्रतिभाशाली छात्र। इसका आंसर है ऑप्शन ए, अंतर फैसले लेने में स्वतंत्र होते हैं। ठीक है, 148 नंबर क्वेश्चन है, बीजों के अंकुरण की अवधारणा को पढ़ाने के लिए डैश सबसे अच्छा तरीका है। इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, छात्रों के द्वारा बीज लगाना और अंकुरण का निरीक्षण करना। एक सौ उनचास नंबर क्वेश्चन है, विकास डैश से शुरू होता है। इसका आंसर है ऑप्शन सी, बचपन काल की अवस्था। 150 नंबर क्वेश्चन है, दृश्य श्रव्य और शारीरिक गतिविधियों गतिविधियाँ एक शिक्षक को शिक्षण में मदद करती है क्योंकि वे, इसका आंसर है ऑप्शन सी, इंद्रियों का अधिकतम उपयोग करके सीखने में सहयोगी होते हैं। यहाँ पे बाल विकास और शिक्षा शास्त्र का क्वेश्चन समाप्त होता है। इसमें रीजनिंग के क्वेश्चन बच गए हैं, उसको मैं आगे के वीडियोस में हल करूँगी और साथ ही इंग्लिश के भी बच गए हैं, उसको भी मैं आगे के वीडियोस में एक्सप्लेन करूँगी। इसके बाद जितने भी KVS के क्वेश्चन पेपर हैं, आज तक जितने भी एग्जाम हुए हैं, सारे क्वेश्चन पेपर को मैं हल करूँगी। इसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँगी तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा। और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया, इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के बीच शेयर करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।